आप सभी का स्वागत है मेरे नीव विलोग में और आप सभी को राधे राधे जैसी क्रिशना तो फ्रेंट्स आज है सुमवार और सुमवार के सुभा के हो रहे है साड़े पाच और यहाँ नहीं मैं उठके अपने घर का काम इस्टार्ट कर चुकी हूँ जैसे कि आप सभी मम लोग भी इसी तरह से करते हैं तो फ्रेंट्स यहाँ ना सुभा का टाइम हो रहा है और यहाँ ना मैं बच्चों के लिए कर रही हूं दूद गरम क्यूंकि ना रात को दूद लेके आये थे तो उस समय मैं बॉइल नहीं करती हूं क्यूंकि वैसे भी थंड़ा हो जाता है जादा टाइम लगता है फिर उसे गरम करने में इसलिए मैं दूद को सुभा ही बॉइल करती हूं ताकि कि बच्चे फ्रेस फ्रेस पी सके और उसके बाद में फ्रेंट्स यहाँ ना आज मैं बच्चों के लिए बना रही हूं लोकी का चीला बहुत ही जादा टेस्टी बनत और टमाटर डाल दी हूं तो यह सब को बारिक बारिक कटिंग कर ली हूं और उसके बाद में यहाँ मैं डाल दूंगी हल्दी पाउडर और उसके बाद में धनिया पाउडर और नमक अपने टेस्ट के अनुसार तो फ्रेंट्स यहाँ सब यह डालने के बाद में बेसन डाल बच्चे ऐक बार किया बार बार मांगेंगे एक बार आप जरूर ट्राइव पर करएगान और काफी करती है यहां mo पतला करना है जादना ही गाड़ा करना है तो यहां मैं न धोसे वाले तवे से बना रही हूं नॉर्मल तवे पे भी बन जाता है लेकिन उससे जल्दी इसमें पलटना उसका आसान हो जाता है इसको जब हम पलटाते हैं तो इसलिए मैं धोसे वाले तवे पे बना रही हूं दे देखिए एक चीला बन गया है और यहां पे देखिए यह न काफी टेश्टी होता है फ्रेंड सच मुझ में आप लोग भी जरूर ट्राइ किजिएगा और बच्चों को जरूर देजिएगा क्योंकि घर का खाना जैसा कहीं बाहर का होता ही नहीं है और मेरे जब बच्चे करने के लिए रख दी हूं और साथ ही बच्चे ब्रेकफास्ट भी करके इसकुल चले जाएंगे और उसके बाद क्या होता है कि जैसे अगर बच्चे खाके चले जाते है ना तो इसकुल में थोड़ा लंच का टाइम लेटी होता है तो कुछ तो भी पेट में सहारा होना चा डिए जैसे कि मैं अपने बारे में बता रही हूं तो हर सबी में डालती ओओ जलन्ट और और सांसर को भी मैंने साथ ही दे दिये थे और पिर मेरा होता है यहाँ काम स्टाट खर का क्योंकि सुबह मैं आजकल कुछ भी नहीं कर पा रही हूं किचन के सिवाए क्योंकि जैसे स के उए रहते हैं तो उन्हें भी सब विवस्थित करना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है और साथ ही साथ घर का इश्ट्रा काम जैसी कि अगर हम आर्टिफीसियल जो भी डेकुरेट करते हैं तो उसे भी हमें समय समय पे क्लीनिंग करनी होती है और साफ करके उसे विवस् सब्जी क्या होता है अपने परिवार के ध्यान को रखते हुई यहां पर मैं जो भी सब्जी आता है तो मैं उसे बिलकुर भी ऐसे नहीं रखती हूँ और सच बताओं तो जैसे कोवीट के पहले ना हैबिट थी कि हम ऐसे ही रखतिया करते थे लेकिन कोवीट एक ऐसी चीज है जिसने हमें लाइफ में बहुत को सिखा दिया था कि हमें कैसे सैनिटाइज करनी चाहिए कैसे रखनी चाहिए यह सब कुछ ना हमें कोवीट ने सिखा दिया था तब से लेके तो अब तक यादत बन चुकी है कि जब भी पहार से अगर कोई समान आता है ना तो उसे बीना मतलब की sanitize करें हम लोग बिल्कुर भी use नहीं करते हैं मतलब वही habit हो चुकी है और friends यह अच्छी भी बात है कि हमारे ही परिवार की safety के लिए होता है हमें किसी भी चीज को clean करके ही रखना चाहिए तो जब से लेके बिल्कुर आदत हो गई है कि यहां मैं पहले धो के इसे अच्छी तरह से थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी और उसके बादी मैं फ्रीज में फिल करती हूँ तो फ्रेंट्स यहां सारी सबजी मेरी धूल चुकी थी और कभी भी मैं सबजी को जब धोती हूँ न तो नमक डालके ही धोती हूँ जो भी उसमें bacteria वगएरे होता है वो सारा clean हो जाता है और यह beetroot है तो इसे भी मैं साफ कर दूँगी तो फ्रेंट्स beetroot जादा दिख रहा होगा क्योंकि मेरी सास को boil करके देना पड़ता है तो इसलिए हम लोग beetroot वगएरे जादा लेके आते हैं तो अब जैसे कि हपते में एक बार freeze अच्छी तरह से खाली हो जाता है तो मैं यहां पर freeze वगएरे साफ कर देती हूँ जैसे कि कभी अगर थोड़ा मुझे लगता है कि थोड़ा जादा गंदा हो गया है तो उसे मैं अच्छी तरह से विंबार करके साफ कर देती हूँ अगर कम हलका हलका गंदा होता है तो फिर उसे मैं कपड़े से ही साफ कर देती हूँ तो मतलब कि मुझे ना मतलब 15 दिन हो गये थे ऐसे पानी से धूले हुए विंबार करने को तो इसलिए मैं इसे अभी पानी से मतलब की विंबार करके ही धूरी हूँ अगर कम हलका सा होता है ना तो कपड़े से ही गरम पानी लेके मैं साफ कर देती हूँ तो फ्रेंट्स यहां देखे बाते करते करते मेरा फ्रेज के भी सारे बॉक्स वगरे मैंने क्लीन कर दिये सबजी भी यहां पे मैंने रख चुकी हूँ अब सारा हो गया था तो बस यहां पे अब मैं कर लूँगी पोछा तो क्या है ना लाश्ट मेरा जो काम होता है पोछा का ही होता है तो भई अब चलिए पोछा भी लगा लेती हूँ मैं और उसके बाद में मेरा बच्टा है नहाना आप सभी को एक बार राधे राधे और अभी ना मैं जस्ट नहा के निकली हूँ और अभी टाइम हो रहे है 10.30 तो चलो रिखा देते तो यहाँ पर मैं काना जी वगरे को नहला दिये थे उनको भोग वगरे देने के बाद मैं धूप अगरबत्ती वगरे लगा दी और पूजा पाठ हो चुका था खाना वगरे खाने के बाद थोड़ा सा धूप वगरे मैंने सेख लिए और उसके बाद मैं यहाँ आ चुकी अपने काम पे तो हाउस वाइब का काम ना हो ऐसा कभी हो नहीं सकता तो फ्रेंड्स मैंने सबजी वगरे जितने धूले थे तो वो सारे फ्रेज में लगा दिये और फ्रेज के बॉक्स वगरे भी सारे सेट कर दिये उसके बाद मैं मुझे यहाँ पे थोड़ी सी सिलाई करने थी थे जब मैं सेटकरने बैठी तो मसीन में जब सिलाई ना जब देखी तो तो देखी तो सेटक Repeur कर ना था था तो इस्क्रू खूली नहीं रहा था तो यहां पे खोलते-खोलते मैं परिशान हो गई तो फिर उसे मैं छोड़ दी मैं सोची कि चलो अब यह आएंगे तो इन से खुलवा लेंगे तो यहां पे जो स्याम का काम होता है वो मैं निप्टा के अब रात के खाना में लग चुकी ह तो दाल जो है मेरा मिक्स मैंने डाली हूँ इसमें मैंने डाल दी हूँ चने का दाल और उरत का दाल और मुंग डाल और जब मैं दाल वर लॉकी बनाती हूँ या कोई दाल भी सिंगल बनाती हूँ तो हरी मिल्च और लसन जरू डाल देती हूँ तो उससे ना काफी दाल का टेश्ट बढ़ जाता है और उसके बाद में यहां पे न सीटी वगिरी लग चुकी थी दाल की और दाल भी पक चुकी है अब मैं यहां लगा दूँगी तड़का तो जैसे कि अगर यहां तड़का लगा दूँगी तो सबसे पहले मैंने थोड़ी से हींग डाल दी हूँ जी आजुँद इस बाद में टेश्ट बढ़ाने के लिए डाल दूझे उसके बाद में यहां टेमाट्र नमक डाल चुकी हूँ देखें यहां पे टमाटर भी पिढशा थी पीगेल देखें यहां पर मैं डाल दूँगी दाल तो देखिए यह सब हर को ही बनाता है लेकिन अब भी मैं रोटी बनाती हूं दो फिर में भी रोटी बनता है मेरे बच्चे जादा करके रोटी ही पसंद करते हैं और जब लिक्विट वाला सबजी होता है उसी के साथ चावल खाते हैं तो यहां पे मैंने कुकर वगिरे धूली क्योंकि मुझे चड़ाना इसमें चावल त लेकिन बाइचांस कभी कभी चल जाता है तो चावल यहां देखे एक साइड में रग दीओं और यहां ना दाल भी बनके तैयार हो चुका है तो देख सकते हो कितना अच्छा देख रहा है दाल और प्लीज अगर आप लोगों को ना मेरी वीडियो थोड़ी भी अच्छी ल लाता है तो